Hello friends, welcome to MKH. I am Sneha Singatia and आज मैं आप सबके बीच हूँ मार्च माह की योजना पत्रिका के एनालिसिस के साथ। देखिए, हम दो जो हमारी मेन इंपॉर्टेंट पत्रिकाएं होती हैं, योजना एंड कुरुक्षेत्र, उनके एनालिसिस की ये जो सीरीज़ है वो चलने वाली है। तो बेसिकली योजना की जो हमारी बुकलेट है तो उसका एक हमने आलेख लिया है, आपके सामने है आपकी स्क्रीन पर, जिसकी हेडिंग है समावेशी और सशक्त भारत का मसौदा। जैसा कि आप जानते हैं कि मार्च और अप्रैल माह के जो भी हमारे ये पुत्र जो पुस्तिकाएँ आएंगी, जो हमारी योजना पत्रिका है या कुरुक्षेत्र पत्रिका है, इसके जो लेख होते हैं स्पेशली वो लगभग बजट के इर्द गिर्द रहते हैं, यानी बजट का जो टॉपिक है हमारा मेनली उसके आसपास रहेगा, ठीक है। या फिर हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था के रिगार्डिंग होगा, कृषि के रिगार्डिंग होगा, एग्रीकल्चर, मतलब बेसिकली जो है अर्थशास्त्र से रिलेटेड होता है और बेसिकली बजट के आसपास के यहाँ पर जो है इसके अंदर लेख आते हैं। तो चलिए, यहाँ पर हमने एक विशेष आलेख लिया है जो कि संजीत सिंह जी का है। संजीत सिंह जी एंड दिव्यांशी डिडवानिया जी इसके जो है लेखक हैं, और संजीत सिंह जो कि वरिष्ठ सलाहकार हैं नीति आयोग के, और दिव्यांशी डिडवानिया जी जो कि यंग प्रोफेशनल हैं नीति आयोग के। तो चलिए प्रारंभ करते हैं बजट के लिए जो हमारी स्पेशल मुहिम है। देखिए साइड में इसका लोगो भी है, जो हमारी स्पेशल मुहिम है आखिरी व्यक्ति तक पहुंच। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। समावेशी और सशक्त भारत का मसौदा बहुत ही अच्छे से समझते हुए जाना है, क्योंकि आपको पता है कि जो हमारा UPSC का या आरपीएससी का जो RAS का एग्ज़ाम है या UPSC का जो IAS का एग्ज़ाम है, उसके लिए जो रिटर्न आपका पेपर होगा उसके लिए आपको जो ये जो दोनों पुस्तिकाएं हैं, योजना पत्रिका है और जो कुरुक्षेत्र पत्रिका है, दोनों ही हमारे लिए एक शब्दों का संग्रह तो उपलब्ध करवाती ही है, साथ में फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन और ढेर सारा जो ज्ञान है वो उपलब्ध करवाती है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। केंद्रीय बजट 2023, कलर चेंज करते हैं ताकि हमें दिखाई दे अच्छे से। ओके, केंद्रीय बजट 2023 में व्यापक आधार पर वृद्धि और विकास पर जोर दिया गया है। जो हमारा केंद्रीय बजट है 2023-24 का, उसके अंदर व्यापक आधार पर वृद्धि और विकास पर जोर दिया गया है। सिंपल सी बात है, जिससे सभी वर्गों और अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों को लाभ मिल सके, यानी सभी वर्गों पर ध्यान दिया गया है और अर्थव्यवस्था के सारे के सारे जो हमारे तीनों क्षेत्र है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, तीनों को जो है लाभ मिल सके। देश ने आज़ादी के अमृत काल में प्रवेश किया है, यानी 75 वर्ष के बाद जो है अमृत काल आया है। इसे ध्यान में रखते हुए वित्त मंत्री ने मार्गदर्शक सिद्धांतों के रूप में सात सिद्धांतों यानी सप्तऋषि की घोषणा की है। तो एक फैक्ट हमारे पास मिला हमें कि यहाँ पर जो वित्त मंत्री है उन्होंने सात मार्गदर्शक सिद्धांत जो है रखे हैं, उनकी घोषणा की है, जिनको सप्तऋषि के नाम से पुकारा जाता है। अन्य सात प्राथमिकताओं में समावेशी विकास और विकास के लाभ को आखिरी व्यक्ति तक पहुंचाना जो है वो शीर्ष पर रखा गया है। यानी जो मेनली हमारा देखिए आखिरी व्यक्ति आखिरी व्यक्ति तक जो है पहुंच, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और ये अन्य सात आवश्यकताओं में रखा गया है।
सप्तऋषि एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं और एक समावेशी और सशक्त भारत के लिए एक मसौदा निर्धारित करते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं, हम इसको देखते हैं, क्योंकि इस एनालिसिस का मतलब यही होता है कि हम अपने अपना जो है एनालिसिस करते चलें, अपने नॉलेज को बिल्कुल तैयार करते हुए चलें, वर्ड्स हमें मिलने चाहिए लिखने के लिए। इस बजट की विशेषज्ञों और आर्थिक टिप्पणीकारों द्वारा सर्वसम्मति से सराहना की गई, क्योंकि सभी के लिए बजट के रूप में इसे समाज के हर वर्ग के लिए कुछ न कुछ प्रावधान करने के लिए तैयार किया गया है। ऑब्वियस सी बात है कि समाज के हर वर्ग के लिए जो बजट ऐसा जो होता है जो समाज के हर वर्ग का ध्यान रखता है, तीनों क्षेत्रों को का ध्यान रखता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि समावेशी विकास उसमें होगा। यह नागरिक केंद्रित नीति निर्माण और शासन की दिशा में सरकार के लगातार प्रयासों का एक वसीयतनामा है कि शासन की दिशा में जो है सरकार के जो लगातार प्रयास हैं और नीति निर्माण जो है वो नागरिक केंद्रित है, ठीक है। लोगों को नीति निर्माण के केंद्र में रखते हुए, नीति निर्माण के केंद्र में किसको रखा गया है? लोगों को रखा गया है। यह बजट भारत के विकास मॉडल के व्यापक विषय को सशक्त करता है, यानी हमारा एक ही तो व्यापक विषय है भारत का विकास, और उसको सशक्त करता है हमारा बजट 2023-24। यह बजट एक ऐसे महत्वपूर्ण मोड़ पर आया है जब पूरा विश्व अनेक संकटों से जूझ रही एक अन्य रूप से धूमिल दुनिया के बीच एक चमकदार उज्जवल सितारे के रूप में भारत के उदय को देख रहा है। बहुत ही सुंदर शब्दों को यहाँ पर शब्दों का एक बहुत ही सुंदर संयोजन किया गया है। आप भी इस लाइन को यूज कर सकते हैं। एक घातक महामारी की प्रबल प्रतिकूल परिस्थितियों के सामने मजबूती से उठते हुए और वैश्विक आपूर्ति के झटकों का सामना करने के लिए लगातार सशक्त बने रहने के कारण भारत वास्तव में विकास और समृद्धि के एक नए मार्ग की ओर बढ़ रहा है। बहुत ही ब्यूटीफुल लाइन्स है। इसके माध्यम से इसने दुनिया के सामने विशेष रूप से विश्व के दक्षिणी देशों में विकास और प्रगति का एक मॉडल रखा है, जो उम्मीद जगाने के साथ-साथ आगे बढ़ने का एक ऐसा उपाय है जिसे सभी अर्थव्यवस्थाओं ने सभी अर्थव्यवस्थाओं में आसानी से अपनाया जा सकता है। क्योंकि हमारा जी हमारी जो भारतीय अर्थव्यवस्था है बहुत ही कॉम्प्लेक्स टाइप की है, बहुत ही जटिल टाइप की है। यहाँ पर बहुत ही बहुत सी विविधताएं हैं जिसके कारण किसी भी देश में हमारे देश का जो मॉडल अपनाना चाहे तो वह आसानी से अपनाया जा सकता है। आर्थिक और भू राजनीतिक जोखिमों से गुजरते हुए भारतीय अर्थव्यवस्था वित्त वर्ष 2023 में 7% और वित्त वर्ष 2024 में 6 से 6.8% के निरंतर अनुमानित विकास के पथ पर है। तो जो हमारा अनुमानित विकास पथ है इसमें 2023 में 7% और वित्त वर्ष 2024 में 6 से 6.8% है, यह हमें ध्यान में रखना है। विकास का यह सकारात्मक पूर्वानुमान मजबूत घरेलू कारकों द्वारा संचालित और वैश्विक व्यवधान के बावजूद इनके मजबूत बने रहने की संभावना है। खपत में एक मजबूत वापसी, कॉरपोरेट की बैलेंस शीट की मजबूती और पूंजीगत व्यय का भारी प्रवाह इसमें शामिल है। यानी कि खपत में एक मजबूत वापसी, यानी हमने खपत भी की है, ठीक है, और कॉरपोरेट की जो बैलेंस शीट है वो मजबूत हुई है। पूंजीगत व्यय का भी भारी प्रवाह हमारी अर्थव्यवस्था में हुआ है। यह बजट व्यापक आर्थिक स्थिरता और राजकोषीय विवेक को बनाए रखने के लिए सरकार के स्पष्ट और अटूट समर्पण की पुष्टि करता है। यानी बहुत सी समस्याएं आई, उसके बावजूद पूंजी का प्रवाह जो है बाजार में किया गया। वित्त वर्ष 21 में अपने उच्चतम बिंदु पर पहुंचने के बावजूद राजकोषीय घाटा अब समेकन की ओर बढ़ रहा है। यानी हम उसको समेकित जो हमने किया है राजकोषीय घाटा अपना, उसको हम समेकित किए जा रहे हैं धीरे धीरे। और 2023-24 के लिए 5.9 प्रतिशत निर्धारित किया गया, जो कि 2022-23 के लिए शुरू में अनुमानित 6.4 प्रतिशत से कम है। और 2014 के बाद से अपनी आर्थिक नीतियों के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया में दसवें स्थान से पांचवें स्थान पर पहुंचकर पांच स्थानों की छलांग लगा चुकी है। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्चुअल इंफॉर्मेशन कि जो है 2014 के बाद जो है हमारी अर्थव्यवस्था दसवें स्थान से कहां पर पहुंच गई है, पांचवें स्थान पर पहुंच चुकी है। आगे बात करते हैं, यह बजट कृषि, पर्यटन और बुनियादी ढांचे जैसे क्षेत्रों पर विशेष ध्यान देने के साथ इस मजबूत आधार को विकास की नई गति प्रदान करता है। इस बजट में की गई सबसे महत्वपूर्ण घोषणाओं में से एक है पूंजीगत व्यय में 33 प्रतिशत की वृद्धि करना। यानी जो पूंजीगत व्यय है हमारा उसमें 33 प्रतिशत की वृद्धि की जाएगी, जिसे बढ़ाकर 10 लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। तो आप साथ के साथ एक नोटबुक पेन रखें और जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है उनको नोट करते रहें, या फिर आपके पास अगर ये पत्रिका है, योजना पत्रिका, तो इसका ये लेख अगर आपके सामने है तो आप उसमें अंडरलाइन करते हुए चलें। पिछले दो वर्षों के औचित्य को जारी रखते हुए सरकार बुद्धिमानी से पूंजी निर्माण के माध्यम से भारत के विकास को आगे बढ़ा रही है और अध्ययनों से संकेत मिलता है कि पूंजीगत संपत्ति के निर्माण पर सरकार द्वारा खर्च किए गए प्रत्येक रुपए का दो पॉइंट पिचानवे गुणक प्रभाव होता है। यानी जो पूंजीगत प्रवेश किया जाता है उसका दो पॉइंट पिचानवे गुणा हमें इफेक्ट, उसका रिजल्ट हमें मिलता है, जो उपभोग पर खर्च की तुलना में रिटर्न की बहुत अधिक दर है। यानी अगर हम उपभोग पर खपत करें या उपभोग पर खर्च करें तो उससे जो हमें रिटर्न मिलता है उससे उसकी दर ज़्यादा है जो हम पूंजीगत संपत्ति का यूज़ करते हैं।
आगे बात करते हैं, <clears throat> माफ़ कीजिएगा, बुनियादी ढांचे में सरकार के बड़े निवेश के फलस्वरूप निजी निवेश की अधिकता और विकास के सकारात्मक चक्र को शुरू करने के अलावा अधिक रोजगार के अवसर पैदा होने की संभावना भी इससे बनती है। बुनियादी ढांचे के क्षेत्रों में पूंजी निवेश पर केंद्र का लगातार जोर भारत की उत्पादक क्षमता को मजबूत करता है और अमृतकाल के दौरान आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण को मजबूत करता है कि हम आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण जो है हमारा उसको और भी अच्छा मतलब सुदृढ़ ये करता है। समावेशी विकास को बढ़ावा देने के लिए इस बजट में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, एक कृषि त्वरक कोष की स्थापना, पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन के लिए त्वरित ऋण जैसे अनेक नीतिगत उपायों के साथ कृषि क्षेत्र में विकास को प्राथमिकता दी गई है। बेसिक सी बात है, यहाँ पर हमें कुछ पॉइंट्स मिलते हैं यहाँ पर कि किस तरह से जो हमारा अग्रिम बजट है, यानी जो हमारा बजट 2023-24 है, इसके अंदर कृषि क्षेत्र को, कृषि क्षेत्र में विकास के लिए या कृषि क्षेत्र के उत्थान के लिए किस किस तरह की जो नीतिगत उपाय हैं वो किए गए हैं। तो कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे एक तो बजट में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, दूसरा कृषि के लिए कृषि त्वरक कोष, पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन के लिए त्वरित ऋण, ऐसे जो नीतिगत उपाय हैं ये बेसिकली किस लिए किए गए हैं, कृषि, कृषि क्षेत्र के विकास के लिए किए गए हैं। पोषक अनाज के क्षेत्र में भारत को वैश्विक नेता बनाने की योजना है जो कि मिलेट है। बजट ने समावेशी विकास को गति देने और जलवायु परिवर्तन से प्रभावी ढंग से लड़ने के लिए उपयुक्त पहल की है। यानी बजट में समावेशी विकास में गति के साथ साथ जो हमारा जलवायु परिवर्तन हो रहा है उससे लड़ने के लिए भी प्रभावी जो पहल है वो हमारी की गई है। गोबरधन, गोबरधन यानी कि जो गोबर है उसको यूज करना, योजना के माध्यम से सरकार हरित ऊर्जा उत्पन्न करते हुए 500 नए वेस्ट टू वेल्थ, देखिए यहाँ पर वेस्ट टू वेल्थ यानी कि वेस्ट मटेरियल से हमें धन प्राप्ति करनी है, ये जो है स्थापित किए जा रहे हैं और किसानों की आय में वृद्धि जो है वो सरकार द्वारा की जा रही है। यानी कि गोबरधन योजना जो है इसके माध्यम से वेस्ट टू वेल्थ प्लांट्स स्थापित किए जा रहे हैं, यानी अग्रिम 500 जो है इस टाइप के प्लांट्स जो है वो स्थापित किए जाएंगे, जिससे किसानों की आय में डेफिनेटली क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, अमृत काल में यह पहला बजट है और अपने सभी नागरिकों के लिए जीवन के हर पहलू को बेहतर बनाने और उनके जीवन को आसान बनाने के भारत के दृष्टिकोण को प्रतिध्वनित करता है। बजट में बजट में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है और निवेश किए गए प्रत्येक रुपए के माध्यम से सामाजिक प्रभाव को बढ़ाने के लिए खाद्य और पोषण, सार्वजनिक स्वास्थ्य और शिक्षा, कौशल, सामाजिक उद्यमिता और ग्रामीण आवास जैसे प्रमुख क्षेत्रों पर जोर दिया गया है। आठ वर्षों में सरकार की प्रमुख योजनाओं के माध्यम से भारत को एक ऐसा देश बनाने पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है जो सभी पहलुओं में आत्मनिर्भर हो और जहां समाज के सभी वर्गों की बुनियादी सुविधाओं तक पहुंच हो, यानी कि सारे के सारे जो वर्ग हैं उनकी पहुंच बन सके सारी के सारी बुनियादी सुविधाओं तक। इन प्रयासों में खुले में शौच को ख़त्म करने के लिए शौचालय उपलब्ध करवाना, नल से पानी तक पहुंच, बिजली, एलपीजी सिलेंडर, स्वास्थ्य सेवा और बैंक खाते आदि शामिल हैं। और सभी नागरिकों को एक अच्छा जीवन जीवन स्तर जो है सुलभ कराने के लिए सभी मूलभूत आवश्यकताओं को सुनिश्चित करने की दिशा में 2014 में सरकारी कार्यक्रमों की सार्वजनिक सेवा वितरण की देखिएगा आगे, इन सभी को उपलब्ध करवाने के लिए और सभी मूलभूत आवश्यकताओं को सुनिश्चित करने की दिशा में 2014 से सरकारी कार्यक्रमों की सार्वजनिक सेवा वितरण में, यानी कि जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था, इसके अंदर एक महत्वपूर्ण बदलाव आया है और हाशिए पर रहने वाले समूहों को सशक्त बनाने में अभूतपूर्व प्रगति हुई है। यानी कि जो हाशिए पर, यानी कि जो अंतिम स्तर पर जो व्यक्ति थे उन तक जो है पहुंच जो है बनाई है और एक सामाजिक सुरक्षा जाल प्रदान किया गया है जो आत्मनिर्भरता प्रदान करने में उनकी मदद करता है। अपने कल्याणकारी कार्यक्रमों के माध्यम से, सॉरी, अपने कल्याणकारी कार्यक्रमों के महत्वपूर्ण विस्तार के माध्यम से भारत अब शत प्रतिशत लक्ष्य तक पहुंचने की आकांक्षा रखता है और इस बजट में सरकार ने इन योजनाओं से अधिकतम लाभ सुनिश्चित करने के लिए स्पष्ट समय सीमा के साथ लक्षित निवेश किया है। यानी कि स्पष्ट समय सीमा है और लक्षित निवेश किया है कि लक्ष्य निर्धारित करके फिर निवेश किया है। प्रमुख ग्रामीण आवास योजना जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना का उद्देश्य सभी के लिए आवास प्रदान करना है। प्रधानमंत्री आवास योजना की स्थापना के बाद से इसके लिए पहली बार अब तक सर्वाधिक चौपन हजार करोड़ रुपए जो है यहाँ पर चौपन हजार करोड़ रुपए से अधिक के भारी परिव्यय का प्रावधान किया गया है। और इस घोषणा से 2023-24 में लगभग 45 लाख, देखिए यहाँ पर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन फिर से, 2023-24 में लगभग 45 लाख ग्रामीण परिवारों को लाभ होने की संभावना है। आर्थिक रूप से महिलाओं और युवाओं को सशक्त बनाने के साथ साथ भारत की आर्थिक महाशक्ति के रूप में बदलाव हो रहा है भारत का, और बजट ने इस दर्शन को दोहराया और विकास के इन प्रमुख स्तंभों को मजबूत करने के लिए कई पहलों की घोषणा की गई। वित्त वर्ष 24 के बजट में घोषित दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का जो उद्देश्य है।
ग्रामीण महिलाओं के इक्यासी लाख स्वयं सहायता समूहों को बड़े उत्पादक उद्यम बनाने, यानी जो स्वयं सहायता समूह थे उनको बड़े उत्पादक उद्यम में कन्वर्ट करने और ब्रांडिंग और मार्केटिंग में उनकी सहायता करके उन्हें निरंतर सशक्त बनाना है। महिला सम्मान बचत पत्र अमृत काल में, महिला सम्मान बचत पत्र जो है अमृत काल में महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए एक लघु बचत योजना है। तो बचत योजना है ये एक तरह की। युवाओं की क्षमता और उनके समकालीन कौशल विकास के महत्व को स्वीकार करते हुए दो कार्यक्रम, पीएम कौशल विकास योजना और ये पीएम कौशल विकास योजना का फोर्थ वर्जन है 4.0 और अमृत पीढ़ी कार्यक्रम जो है वो शुरू किए गए हैं। तो दो महत्वपूर्ण कार्यक्रम युवाओं के लिए। इन कार्यक्रमों का उद्देश्य युवाओं को coding, coding, artificial intelligence, robotics जैसी क्षमताओं से लैस करना है, यानी उन्हें ये कौशल प्रदान करना है। साथ ही राष्ट्रीय शिक्षुता संवर्धन योजना के माध्यम से वित्तीय सहायता भी उपलब्ध करवाना है। कौशल विकास क्षेत्र को मजबूत करने के लिए नवाचार और प्रभाव को प्रमुख कारकों के रूप में पहचाना गया। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही हैं कि महिलाओं के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए गए हैं, युवाओं के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यह पर्यटन को देखो अपना देश, देखो अपना देश, तो पर्यटन के लिए एक पहल शुरू की गई है, देखो अपना देश। पहल और भविष्य की चिकित्सा प्रौद्योगिकियों, अत्याधुनिक विनिर्माण और चिकित्सा उपकरणों में अनुसंधान के लिए बहुविषयक पाठ्यक्रमों जैसे एक क्षेत्र से जुड़े क्षेत्र तक जुड़ी गतिविधियों में परिलक्षित होता है। वित्त वर्ष 2023-24 के लिए केंद्रीय बजट अंत्योदय के सिद्धांतों को पूरा करने के लिए एक नए भारत के निर्माण और हरित विकास की लहर की शुरुआत करने के लिए एक अरब लोगों की प्रगति और आकांक्षाओं पर जोर दिया गया है। तो चलिए, ये हमारा लेख था जो, जो कि बेसिकली यहाँ पर हमने पूरा किया है। योजना पत्र, योजना पत्रिका जो है इसका समावेशी और सशक्त भारत का मसौदा, जिसके राइटर हैं संजीत सिंह और दिव्या, दिव्यांशी डिडवानिया, जो कि वरिष्ठ सलाहकार हैं नीति आयोग के, और दिव्यांशी डिडवानिया जो, डिडवानिया जी जो है वो यंग प्रोफेशनल हैं नीति आयोग के। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल के साथ हमारी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.